हालो फ्रेंज, वेलकम तो बीजी क्लासेज मेकिंग वे थू शॉटकट्स तो दोस्तो आज जो है आपका टॉपिक फेवरेट वाला आने वाला है आप लोग बड़ी देर से बोल रहे हो कि सर पॉलिटिकल डिविजिन्स ओफ इंडिया जो है वो पढ़ाओ टॉपिक जो है वो असान सा है, काफी असान टॉपिक है लेकिन है क्या क्योंकि पहली पार है जेके ISP किश स्लेवरेट में तो थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि इसमें पढ़ना क्या है, किस तरीचे से पढ़ना है ठीक है, तो वही चीज आपको बताने वाला हू wyn, जब आप चीज देखोगे आप पढ़ोगे, कि अच्छा, ये था इसमें, फिर आप बोलोगे कि ये तो बड़ा आसान था, इसमें तो कुछ था यह नहीं पढ़ने वाला ठीक है, काफि सारी चीजें इसमें है ऐसी बात नहीं है लेकिन इसमें कुछ समझने वाला वैसा नहीं है इसमें सर्फ याद रखने वाले पॉइंट है ठीक है तो वो भी मैं आपको याद करवाँगा किस तरीके से आपको याद करने है ठीक है तो स्टार्ट करते हैं हम लोग Political Divisions of India उससे पहले हम लोग क्या करेंगे पहले देखेंगे Political Division और Physical Division में क्या फरक है क्योंकि आपको जो है ये पढ़ने से पहले आपको at least उसका बेसिक तो पता होना ही चाहिए ठीक है तब ही आपको पता चलेगा कि उसमें हम लोगोंने पढ़ना क्या है Political Division में ठीक है तो अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना बैल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें और चैनल को शेयर करना फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको कैसा लग रहे है ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग सबसे पहले आते हम लोग Political Division मैंने मैप लिया यहाँ पर Political Division of India Political Map of India है ठीक है अब ये क्या है देखो Political और Physical में फरक क्या है Political Division मतलब जो हम लोग करते हैं जो Humans करते हैं किसके लिए Administrative Purpose के लिए मतलब कि हमारा Administration जो है वो असान हो जाए हमें चीजें हैंडल करना चीजें हैंडल जो है वो असानी से हो जाए इसलिए हम लोग उस चीज़ों को Divide करते हैं जैसे कोई एक Suppose बड़ी स्टेट है ठीक है तो उसको हमने दो में Divide कर दिया ठीक है तो वो हमने क्या किया उसको Politically Divide किया ताकि हम उसको Administrator जो है वो Easily कर सके ठीक है अब ऐसे मान के चलो अगर आपका जैसे पूरा India पूरे इंडिया में एक ही बंदा ऐसा होता Suppose Prime Minister होते हैं कोई भी मतलब एक ही बंदा ऐसा होता जो कि उसको Administrator करता पूरे इंडिया को तो वो कितना मुश्किल हो जाता उसके लिए ठीक है तो इसी लिए क्या होता है हम लोग Different different states में different duties में उसको Divide करके रखते हैं Divide करते हैं ताकि उसको Administrator करना जो है वो Easy हो जाता है तो वो क्या होता वो Political अब Physical में क्या आता है Physical में ऐसी Divisions होती है जो कि हम लोग नहीं करते जो कि पहले से होते हैं Like Mountain Ranges उसके बाद Deltas होगे, Deserts होगे ठीक है ये सारी जो Divisions है आगे आपके पास ये देखो ये आपका है Physical Map ठीक है जिसमें आपको दिख रहा होंगे Divisions like Ranges होगी ठीक है फिर River System हो गया ये सारे हम लोगों ने नहीं की हैं ये अपने आप होएं ठीक है तो ये क्या आगया ये किसमें आता है ये आता है Physical Divisions में और Political में क्या आता है जो लोग हम खुद करते हैं ताकि Administration जो है वो असान हो जाए चीजें Easily Handle हो जाए वो उसमें क्या आता है वो Physical Divisions में आता है तो Political में आता है तो Political में मतलब आपको इतना पता चल गया कि Political जैसा कि आप Political का Map देख रहे हो ये ठीक है तो Political में आपको क्या क्या करना है आपको मतलब Different States जो है उनके States भी याद रखने है उनकी Capitals याद रखने है उनके CM याद रखने है उनके Governors याद रखने है तो ये चीजें भी आपको करनी है और Different चीजें जैसे किसी State के बारे में कोई Special चीज है कोई अच्छी चीज है कोई नहीं बनी है State कोई UT नहीं बनी है तो वो चीजें भी आपके इसमें आ जाएंगी आसा नहीं है इसमें नहीं आएंगी तो ये चीजें जो है आपको इसमें पढ़नी है ठीक है तो आगे चलते हैं हम थोड़ा सा इससे पहले हम थोड़ा सा देख लेते है latitude और longitude के बारे में ठीक है longitude नहीं होता longitude होता है ठीक है तो क्या उसके बारे हम थोड़ा सा देख लेते है अब देखो यह हमारा globe है जो आपको दिख रहे है gold ठीक है अब यह जो आपको lines दिख रही है ये वाली ठीक है इनको क्या बोलते है latitude मतब lateral lines ठीक है इनको क्या बोलते है latitude और जो latitude 0 वाला है 0 degree पे उसको क्या बोलते है equator ठीक है equator जो है वो latitude वाली line ही है लेकिन 0 degree पे जो line है उसको क्या बोलते है equator बोलते है ये जो है globe को दो हिस्से में divide करता है एक अपर हिस्सा और एक hemisphere और नीचे वाले को क्या बोलते है southern hemisphere ठीक है ये तो आगया आपका सिर्फ latitude ठीक है अब zero से लेके अब किसी भी point को measure करना है हमने अर्थ पे किसी भी जगा को measure करना है वो कैसे measure करते हैं वो हम हम लोग करते हैं इसको जब हम आगे देखेंगे मतलब कि कोई इंडिया जो है वो उसका latitude और longitude कितना है तो वहाँ पे हम देखेंगे किस तरह से हम लोग इसको करते हैं आगे आता है ये आगे latitude उसके बाद आता है आपका longitude ठीक है अब ये latitude आपको पता चल क्या lateral lines है ठीक है अब longitude क्या है वो आपका वो है आपकी ये line है जो ऐसी है ठीक है ये line है और उसमें भी जो central line है जो कि divide करती है globe को again दो हिस्सों में कौन-कौन से हिस्सों में एक east में ये वाला हिस्सा जो है east है ये वाला हिस्सा कि आपक वेस्ट तो इंडीया आपका कहा आता है इंडीया आपका ये वाले हैा अप इसको बोल सकते हो कि यह स्फेर है तो स्फेर को हमें क्या किया दों हैमिस्फेर में दिवाइड किया पहले किस ने कुछ ने agreements 2-1 Egyptian में डिवैड किया कुन कुन से Northern hemisphere और Southern hemisphere again आपका prime meridian में भी दो hemisphere में divide किया कौन सा एक east और एक west तो इंडिया कहाँ पे आया आप देखो पहले उपर वाला कौन सा था उपर वाला northern था और उपर वाला और राइट वाला east मतलब north eastern hemisphere जो है वहाँ पे क्या लाई करता आपका इंडिया सबसे पहला question आपका इसमें से यही बनता है कि इंडिया जो है वो कौन से hemisphere में लाई करता है या कहाँ पे लाई करता है तो वो करता है north eastern hemisphere में लाई करता है ठीक है तो आपको longitude का भी पता चल गया latitude का भी पता चल गया ठीक है Arctic और Antarctic जो है यह हम यह World में आएगा यहाँ पे नहीं हम लोग पढ़ेंगे वैसे थोड़ा सा यह है कि यहाँ पे Polar Region यहाँ बड़ी ज़ादा ठंड होती है यहाँ पे गर्मी होती है तो यह चीज़े हमें नहीं अभी पढ़ने है हमें यहाँ तक क्या देखना है सिर्फ equator प्राइम मेरीडियन latitude क्या होता है longitude क्या होता है ठीक है तो यह चीज़े हम लोगों यहाँ पे देखने हैं जो main question पूछता था है इंडिया कहाँ पे आता है North Eastern Hemisphere ठीक है तो यह चीज़े हैं next क्या हाँ आपका चलो अभी start करते है यह मैंने आपको बता दिया यह जो globe मैंने आपको बताया था भी पीछे ठीक है अब है कि area ठीक है area इंडिया का कितना है 3,2,8,7,2,6,3 ठीक है मदलब 32,87,263 square kilometers इसका area है अब आ जाते है coastal area यह coastal area नहीं sorry coastal length coastal length क्या होती है जब आप इंडिया का map देखोगे ठीक है जासे हमने अब मैं बताता हूँ आपको रुखो देखो हाँ इंडिया का map आप आप आपने देखा तो coastal मतलब जो की coast पे मतलब जो की nearby sea है ठीक है तो यह वाला जो area है ना जो nearby sea है यह ठीक है तो यह क्या हो गया यह हो गया आपका coastal area ठीक है इसको coastal area बोलेंगे तो उन्होंने क्या बोला है coastal length कितनी है इंडिया की ठीक है इंडिया की coastal length कितनी है वो है 6100 km ठीक है इंडिया की coastal length कितनी है 6100 km question आपको पूछा जाता है यह ठीक है अभी फिर से बता रहो हम आपको question आपको यह पूछा जाता है ध्यान से देखना अब यह आगे सिर्फ main land की ठीक है main land की मतलब इसमें island include नहीं है like लक्षदीप, अंडामाना, निकोबार island वो island include नहीं है इसमें अगर बीना island की हम लोग देखें तो length कितनी है 6100 km अगर हम with island देखेंगे तो length कितनी है 7516.6 km ठीक है equation पूछा जाता है आपको कभी कबार तो वहाँ पे आप उन्होंने मतलब approximate करके 7500 ऐसे दे दिया होता है ठीक है तो आप वहाँ पे अगर आपको frontier की होता है frontier का मतलब होता है एक किसम का border land जो होती है ठीक है मतलब the region of a country that fronts on another country जो कि दूसरी country से मिलता है जैसे हम border बोल सकते हैं उसको तो वो उसकी length कितनी है total 15200 मतलब 15200 km ये आपको नहीं पूछा जाता वैसे तो coastal का आपको जरूर पूछा जाता है फिर आता है east west extend मतलब east से west तक कितना kilometers है length east से west तक कितना kilometers length है मतलब अगर आप east point से देखो eastmost point और west point इन में जो है यहाँ पे कितना इसका मतलब kilometers कितने kilometers length है तो ये चीज़ इनोंने बोल ला है वैसे जब हम north और south की बात करेंगे तो हम देखेंगे north से south तक कितनी उसकी length है ठीक है कितने kilometers तो वह हम लोग पढ़ रहे थे कि north east to west उसकी extent कितनी है ये है 2900 ये questions में आपको दिया रहता है ऐसा 2900 दिया रहता है approximate होता है लेकिन अगर आप specific जाओ तो 2933 kilometers है east west extent और north और south अगर देखा जाए options में ये दिया रहता है आपको ये सारे questions पूछे गए है options में दिया रहता है 3200 kilometers लेकिन है कितना 3214 अगर आप proper जाओ तो ठीक है अब आता है इंडिया की position ठीक है longitude मतलब 68.7 68 degree 7 minute अब ये जो है आपको पता है degree ये होता है minute मतलब 68 degree 7 minute east अब देखो जाब मैंने आपको पढ़ाया ये पीछे हमिस्वेर बताया तो मैंने क्या बताया east और north हमिस्वेर ठीक है तो longitude क्या करता है longitude कौन से line होती है ये तो ये किस में divide करता था मैंने आपको बताया था northern हमिस्वेर और southern हमिस्वेर में ठीक है और latitude डिवाइड करता था eastern और northern और southern में और longitude डिवाइड करता था आपका east और west में ठीक है तो वैसे ही इसका longitude क्या आजाएगा इंडिया यहाँ पे है कहीं तो longitude आएगा 68 degree 7 minute east और 297 degree 25 minute east यह आपको पूछा जाता है longitude और latitude आपको पूछा जाता है तो इसी लिए मैंने आपको यह लिखा यहाँ के main point आपका यह ठीक है उसके बाद आपका आता है mainland mainland जैसे मैंने आपको पीछे बताया ना कि island को अगर हम छोड़ दे तो जो बचता है वो आगया mainland उसका latitude यह है अगर हम with island चले तो latitude 6 degree 4 minute north to 37 degree 6 minute north तो यह आपको latitude longitude जो है वो याद रखने next आता है इसमें और क्या question बनते है क्या पूछा जाता है पूछा जाता है farthest points मतलब northernmost point, southernmost point, easternmost point कौन सा है UT of Ladakh में है Karakoram range में है ठीक है अब यह Indra Cole जो है यह नाम किसने डाला था इसका किसने नाम रखा था वो लोग workman 1912 में आपको याद नहीं रखना है फिर भी इसने नाम रखा था और यह Indra किसका नाम है यह है one of the name of goddess Lakshmi जो है वो Indra का उनका नाम है तो क्या आपका point है northernmost point आपका कौन सा है Indra Cole next आता है southernmost point southernmost point जो है अब इसमें आपका आजाएगा दो क्योंकि नीचे वाले ही से में आपका sea portion है coastal area तो वहाँ पे with island और without island आजाएगा मतलब आपका main land mainland भी आपका देखा जाएगे तो Cape Comeran near Kanyakumari ये जो है southernmost tip इसको बोला जाता है अगर आप with mainland चलो with island चलो तो क्या है Indra point जैसे यहाँ पे Indra Cole है यहाँ पे Indra point है कहाँ पे on Great Nicoba island जो है ये जो है क्या है ये है southernmost point किसका mainland plus island अगर हम island को लेके चले लेकिन अगर हम island को लेके नहीं चल रहे है तो क्या है Cape Comeran near Kanyakumari याँ फिर कभी-कभी सिर्फ Kanyakamari भी mention होता है अब Indra point कहाँ Indra point actually एक light house है जिसको पहले बोलते थे Paglamin sorry Paglamin point ठीक है इसको क्या बोलते थे पहले Paglamin point ठीक है तो ये पहले 2004 earthquake से पहले क्या था ये पहले ये बाहर आता था मतलब ये mainland पे था उसके बाद क्या हो गया ये आपका पानी में मतलब earthquake के बाद ये submerge हो गया पानी में ठीक है next पढ़ते है next क्या है आपका easternmost point easternmost point क्या है आपका किवीतु in अंध्रफरदेश ठीक है किवीतु या पननसेट जैसे भी करो हो सकता है कि अंध्रा में इसको किसी और तरह से पननसेट करते होंगे लेकिन आपको नाम से याद रखना है बस किवीतु in अंध्रफरदेश लोहित रीवर जो है ठीक है अब यहाद यहाद है थेक है इस तरफ ईस्टर्फ पॉंइट आपका आगया इस तरफ आंध्रा के तरफ गुजरात में थेक है अब यह एक्वेशन भी आपको पूछे गई है इसलिए मैंने लिखे है यहाँ प्या पूछे गई है की wettest place जो है इंडिया में कौन सी है अब wettest place जो है अब देखो ये एक दो जगा में confusion होती है कभी देखो अब 2018 की अगर बात करो तो आपका महा बलेश्वर जो था वो आपका wettest place था 2019 के अगर बात करो तो चीरापुंजी जो है वो wettest place था अब आप बात करो तो ये है मैस अब इसको बोल सकते हो ये wettest place है तो मतलब ये जो area है ना चीरापुंजी से मेस राम जो है ये नेरबोर 15 km का area है ठीक है मेगालियो में है तो इसी को जो है माना जाता है ये क्या है wettest place लेकिन maximum chances ये है कि जब आपको question पूछा जाता है तो उसमें उसका generally हम लोग क्या बोल कंचन जुगा है कहाँ पे सिक्के में lowest point कुण सा है हमारा kutarnad जो कि कहाँ पे है कैरला में ठीक है largest delta कुण सा हमारा सुंदर्बन delta है ठीक है तो ये ऐसे ही आपको पढ़ना है इसी तरीके से आपको पढ़ना है आज हम इतना ही रखेंगे next हम लोग जो पढ़ेंगे उसमें आपकी सारी चीज़ें जितना भी आपका इंडिया के बारे में बचता होगा जो भी आपकी states, capitals, cm, governors उनके बारे में जो भी important points है वो cover होंगे उसके बाद आपका area wise largest smallest कम से कम आपको तीन तो पढ़नी है ठीक है उसके बाद population wise largest smallest ऐसे करके आपको पढ़नी है ये सारे points जो ह आपको मतलब इतना कुछ high level का आप बोलों के सरे ये बहुत ही high level का ऐसा कुछ नहीं है असान topic है मज़े से पढ़ेंगे असानी से पढ़ेंगे एक और वीडियो है कि उसमें खतम हो जाएगा नया topic था इसलिए आपको confusion हो रही थी तो हम लोग इतना ही रखते हैं आज के लि तो आप देखो कि इसी पॉइंट से इसी तरह से आपके MCQs आए हुए है ठीक है तो आज के लिए इतना ही रखते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको रेगुलर मिलते हैं और फ्रेंज के साथ जरूर शेयर करना कमेंट करके बताना कि कैसा लग रहा है आज के लिए इतना ही रखते हैं थैंक यू